प्रियांग सौरव विधान सभा में आज का दिन काफी हंगामा वाला रहाज इस तरीके से आज विफक्ष के नेतावने लगातार तमा मुद्दों को लेकर सरकार को घेरा है वहीं अब जो ततकाल की स्थितिय वहाँ पर माले विधायक लगातार अरे हुए थे बिहार सरकार के मंतरी के तरफ से जो बयान दिया गया था उस बयान को लेकर लगातार उनका विरोध कर रहे थे और उन पर कारवाई करने की मांग कर रहे थे दरसल अशोक चौधरी ने एक बयान दिया था जिसको लेकर माले विधाय काफी गुस्से में थे और वो लगातार कारजवाही नह आप जो सत्र चलेगा वो कल से चलेगा आप देखिए सदन में क्या कुछ हो बाइड जाईए सांके बाइड जाईए बाइड जाईए अब बाइड जाईए संसदिये कार्ज मंत्री जाईए जाईए जाईएंके जाईएग जाईएंके बैठ जाईए सदन को चलना दिजिये क्या सदन चलने दोनाने चाहते हैं सदन चलने दोना नहीं चाहते हैं ख्या सदन चलने चाहते हैं क्या सदन चलने चाहते हैं अब अब सभा की बैठक सदन चलने देना चाहते हैं या नहीं तो अब सभा की बैठक जब संसदिये काज मंत्री जी सारे विशय को रखके खेद ब्रक कर दिये इसके बाद ये उचित नहीं है ये उचित परंपरा नहीं है और सदन चलने देना नहीं चाहते है ये भी उचित नहीं है सदस्वा के हितने आप लोग सदन चलने देना चाहते हैं या नहीं आप बता दें सदन चलने नहीं देना चाहते हैं तो अब सभा की बैठर बिरस्पती बार दीनांग 25 फरवरी 2021 को 11 बज़े पुरवाहन तक के लिए अस्थागित की जाती है अस्थागित की जाती है